Hello everyone, welcome to back once again at Rina Academy. दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल RinaAcademy में। आज मैं आप लोगों के सामने हिंदी व्याकरण की सबसे बड़ी टॉपिक समास में द्विगु समास लेकर आई हूँ। अगर आपने मेरा वीडियो भाग वन, टू, थ्री, फोर नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए, वरना समझ में नहीं आएगा। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं द्विगु समास। समानाधिकरण तत्पुरुष समास। यह समास दो प्रकार का होते हैं, द्विगु समास, कर्मधारय समास। क द्विगु समास। द्विगु समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान होता है, किंतु इसका पूर्व पद सदैव संख्यावाचक होता है। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि समास में दो पद होते हैं, पूर्व पद और उत्तर पद, जिसमें पूर्व पद इसका संख्यावाचक होता है। आइए यहाँ पे कुछ उदाहरण देखते हैं। पंचवटी, पंचवटी में पांच जो है ये हमारा संख्यावाचक है। यहाँ पे इसका विग्रह दिया हुआ है, देखिए पांच वटों यानी वृक्ष वाला स्थान। यहाँ एक और देखते हैं एग्जाम्पल, चौराहा। चौराहा यानी चार, ये जो चौ है यह चार राहों का समूह, माने चार क्या है हमारा संख्यावाचक है। त्रिफला, तीन फलों का समाहार। द्विवेदी, दो वेदों को जानने वाला। नौ ग्रह, नौ ग्रहों का समाहार। त्रिभुवन, तीन भुवनों का समाहार। त्रिवेदी, तीन वेदों को जानने वाला। त्रिफला सॉरी त्रिकाल, तीन कालों का समाहार। चवन्नी, चार आनों का समूह। सप्तरंग, सात रंगों का समूह। चतुर्वेदी, चार वेदों को जानने वाला। हमारा परिभाषा क्या कहता है, पूर्व पद संख्यावाचक हो, यानी देखो यहाँ पे सारे पूर्व पद संख्यावाचक है, यहाँ पे भी सारे पूर्व पद संख्यावाचक है।
एकांकी, एक अंक का नाटक। तिराहा, तीन राहों का समूह, राहों यानी रास्ता। त्रिपाठी, तीन पठों यानी वेदों को जानने वाला। तिमाही, तीन माह के बाद आने वाला। नौ रत्न, नौ रत्नों का समाहार। त्रिमूर्ति, तीन मूर्तियों का समूह। चतुर्योग, चार योग का समूह। अगला पॉइंट देखिए क्या कहता है, एक से अधिक समान वाले शब्द। त्रिलोचन यानी तीन लोचन यानी आंख वाला, यानी जिसके तीन लो आंख है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? त्रिलोचन। दशानन, दस आनन का समूह। पंचानन, पांच आनन का समूह। चतुरानन, चार आनन का समूह। अष्टभुज, अष्टभुजाओं वाला। षडानन, छह आनन का समूह। चतुर्भुज, चार भुजाओं वाला। नंच समास, नंच समास जिसका प्रथम पद निषेधवाचक हो, प्रथम पद में अ अथवा अन जैसा उपसर्ग लगे होते हैं उसे हम नंच समास कहते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है जिसके सबके आगे अ और अन लगा हुआ है। जैसे कर्म, कर्म में अ उपसर्ग लगा हुआ है तो ये हमारा नंच समास हो जाएगा। अकर्म, अगोचर, अछूत, अकाल, अचेत, अनजान, अनदेखा, अनादि, अधीर आदि। ये सब कैसे है? निषेधवाचक है, यानी निषेधवाचक है, इसलिए इसमें अ और अन उपसर्ग लगे हुए हैं। आइए देखते हैं कर्मधारय और बहुव्रीहि में अंतर। इसमें क्या अंतर है देखते हैं। कर्मधारय तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है, किंतु बहुव्रीहि समास में दोनों पदों में से कोई भी प्रधान नहीं होता है, एक तीसरा यानी अन्य पद प्रधान होता है। कुछ उदाहरण, अन्य उदाहरण देखते हैं। महात्मा, इसका विग्रह क्या होगा? महान जो आत्मा यानी कर्मधारय। इसका दूसरा देखते हैं एग्जाम, महान है आत्मा यानी जिसकी, यानी महान है आत्मा जिसकी यानी बहुव्रीहि। कमल नयन, कमल जैसे नयन यानी कर्मधारय।
यहाँ पे देखिए, कमल जैसे नैनों वाला यानी बहुव्रीहि। यहाँ पर क्या बोलता है, कर्मधारय में हमारा दूसरा पद प्रधान होता है कर्मधारय में, और बहुव्रीहि में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है। इधर भी पर एथी में देखिए एग्जाम्पल में दूसरा पद प्रधान है, लेकिन बहुव्रीहि में कोई भी पद प्रधान है। तो हमारा यही अंतर होता है कर्मधारय और बहुव्रीहि में कि कर्मधारय में दूसरा पद प्रधान होता है और बहुव्रीहि में कोई भी पद प्रधान नहीं होता है।